हेलो दोस्तों, DABIS KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
के साथ शेयर करने वाली हूँ सुबह के नाश्ते पर विशेष बनने वाले काले चने, जो खास टिप्स के साथ बनाएंगे और सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ये देखिए काले चने की सब्ज़ी ऐसे बन जाए तो फिर क्या बात है। मसाला पूरा चने पे एक एक दाने पे लिपटा हुआ, इसे भाई लिपटू चने भी कहा जाता है और सॉफ्ट इतने हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाए। स्वाद ऐसा कि कोई भूल ना पाए। पोषण और प्रोटीन से भरा ये नाश्ता, काले चने और साथ में हो गर्मा गर्म पूड़ी, तो क्या बात है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप और हम मिलकर बनाते हैं इस रेसिपी को। रेसिपी शुरू करने से पहले गाइस हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ना लगभग ढाई सौ ग्राम के बराबर और रात भर भीगा हुआ, दबाने से पूरा छिलका अलग हो जा रहा है, मतलब ये अच्छे से भीगे हुए हैं और फूले हुए हैं। अब ले लीजिए एक कुकर और डाल दीजिए इसमें वो काले चने। इसमें मैंने पानी इसका निथार दिया क्योंकि वो रात भर का पानी था। तो अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश पानी, यानी कि ताज़ा पानी। तो फ्रेंड्स, हमें पानी कितना डालना है उससे ख़ास ध्यान रखिए। जब आप चने डाल दें तो चने बिल्कुल एक इंच तक डूबे होने चाहिए, यही इसकी ख़ास बात होती है। अब डाल दीजिए इसमें आधा चम्मच नमक और एक चम्मच इसमें डाल दीजिए शुद्ध घी। घी की जगह आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त पाना चाहते हैं तो आप इसमें घी डालिए और लगा दीजिए कुकर का लीड और रख दीजिए इसे गैस के ऊपर। एक सीटी हम पूरी आने देंगे और उसके बाद इसकी फ्लेम को कर देंगे मीडियम। मीडियम फ्लेम पर हम इसे दस से पंद्रह मिनट पकाएंगे और फिर गैस को कर दीजिए बंद। जब पूरा प्रेशर अच्छे से रिलीज़ हो जाए तो कुकर का ढक्कन खोल लीजिए। ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। ये पूरी तरह से पक गए हैं। अब आप इसे छू कर भी देख सकते हैं। अगर ये पूरी तरह से दब रहा है मतलब ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इस तरह से चना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाना चाहिए। अगर आप नहीं होता है तो आप इसे थोड़ी देर और पका सकते हैं। कुकर को रख दीजिए साइड में, ले लीजिए एक ब्लेंडिंग जार। तो साथ में इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने, चार से पाँच आप इसमें हरी मिर्ची डाल दीजिए, एक चम्मच डाल दीजिए भुना जीरा पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे पिसी हुई लाल मिर्च और साथ में ही हम लेंगे इसमें धनिया पाउडर। तो फ्रेंड्स, इसमें धनिया पाउडर की मात्रा ज़्यादा डलती है क्योंकि हम इसमें लहसुन और प्याज का उपयोग बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ तीन चम्मच धनिया पाउडर का उपयोग किया। आधा चम्मच आप इसमें डाल दीजिए हल्दी पाउडर, डाल दीजिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे काला नमक क्योंकि नमक हमने पहले भी यूज़ किया है चने उबालते वक्त। एक चम्मच इसमें डाल दीजिए काली मिर्च पाउडर, दो चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे अमचूर पाउडर, इसमें खट्टा सा टेस्ट लाने के लिए इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। और मैंने इसमें एक कटोरी उबले हुए चने भी यूज़ किए हैं। भाई ये वो सीक्रेट है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये वो हलवाई वाले सीक्रेट है जो मैंने आपको इस रेसिपी में बताए हैं। साथ ही मैंने इसमें डाली कसूरी मेथी और जो हरा धनिया है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। हरे धनिया की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब भाई इसको दरदरा सा पीस के तैयार कर लेना है। तो ये दरदरा पीस के बिल्कुल तैयार हो गया है।
तैयार हो गया। अब इसे रख दीजिए साइड में और ले लीजिए कढ़ाई। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने शुद्ध घी का यूज़ किया है। आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, घी से इसका स्वाद और टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। तो फ्रेंड्स, एक चम्मच इसमें डाल दीजिए जीरा, जीरे को अच्छे से तड़कने दीजिए। आधा चम्मच इसमें डाल दीजिए हींग पाउडर, हींग से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। अब जो हमने मसाला तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। तो मसाला भूनने के लिए आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि मसाले पूरे कच्चे हैं, तो थोड़ा टाइम लगेगा इसको अच्छे से भूनने में। मसाले को हमें काफ़ी अच्छे तरीके से पकाना है जब तक इसका तेल छूटने ना लगे। जब मसाले में से तेल छूटने लग जाता है यानी कि ये पक गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। जो भाई जार में थोड़ा सा मसाला लगा था मैंने उसे अच्छे से पानी डाल के थोड़ा ले लिया है और उसी पानी को मैंने इसमें यूज़ किया है ताकि जो मसाला उस जार में लगा वो वेस्ट ना हो। अब आप देख सकते हैं ऑयल हमारा छोड़ने लग गई है कढ़ाई। इसी स्टेज पे हम डाल देंगे ये काले चने। काले चने मैं पानी सहित ही डाल रही हूँ क्योंकि ये पानी ही इसका स्वाद बढ़ाते हैं।
इस पानी में चने का सारा टेस्ट आ जाता है और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार आप इस तरह से भी बना के ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। भाई मसाला अब थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है। मध्यम फ्लेम पर आप इसे चलाते हुए पकाते जाइए और साथ ही कर लीजिए भाई गर्मा गर्म पूड़ियों की तैयारी। भाई चने तो हमारे बनने को तैयार हो गए हैं, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और बाहर से एकदम मज़ेदार मसाले से लिपटे हुए। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा नमक कम लग रहा था। आप नमक ज़रूर टेस्ट कर लिए और उसके अनुसार ही इसमें नमक ऐड कीजिए। बिना नमक के कोई भी रेसिपी अच्छी नहीं लगती। साथ ही डाल दीजिए इसमें गरम मसाला। भाई यही एक ख़ास बात होती है इस रेसिपी की कि गरम मसाला हम सबसे लास्ट में डालते हैं जब पूरी रेसिपी बन के तैयार होने वाली होती है और इसकी खुशबू पूरे घर में फैल जाती है।
और एक
एक चम्मच इसमें डाल दीजिए घी। घी से इसकी खुशबू और इसकी शाइनिंग बहुत अच्छी आएगी। मैंने कर दिया है इसे हरे धनिया से गार्निश और साथ ही डाल दिए कुछ हरी मिर्ची जिनको टेस्ट इसका चटपटा पसंद होता है, उसके लिए तो ये रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है। तो फ्रेंड्स, चने बिल्कुल बनके तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितने एकदम मसाले से लिपटे हुए चने हैं ये।
बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
मसालेदार मसाले से लिपटे हुए काले चने तो बनके तैयार हो गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसे सर्व कर लेते हैं। भाई मैं इसे पूड़ियों के साथ सर्व कर रही हूँ, आप भी इसे पूड़ी के साथ सर्व कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.